एबीपियस न्यूज टीम आगे बढ़ते हुए ब्लॉक ठाकुरद्वारा इस्थित मीरपुर मोहंचक गाउं पहुची लगबग चारह यार की आबादी वाली यह ग्राम पंचायद जिला मुख्याले से 49 किलो मीटर तो वहीं ब्लॉक से इस ग्राम पंचायद की दूरी मात 18 किलो मीटर ही है वर्तमान समय में इस गाउं की प्रधान जहरा खातून है गाउं में सफाई विवस्था को दुरुस्ट कराने के उद्देशन से गाउं में सफाई कर्मी भी तैना दिखाई दिए जो अपनी जिम्मेदारी को भी पूर्ता निभाते हैं वहीं वर्तमान समय में ग्राम प्रधान के कारियों की समीक्षा करें तो पता चलता है कि गाउं में प्रधान द्वारा 8 सडकों का निर्मार कराए गया है तो वहीं 25 शोचाल ले यानि इजजद घरों का भी निर्मार कराकर उन्हें ग्रामीडों को दिया गया है ग्राम प्रधान प्रतिनी दी ने आगे बताया कि उनके द्वारा गाउं में लगबग 240 मीटर नाले का निर्मार भी कराये गया है तो वहीं आंगनवाडी में टाइल्स का कारण भी जारी है उन्होंने बताया कि गाउं में अभी भी कुछ सो विधाओं की आवशक्ता ग्रामीडों के लिए है ग्राम प्रधान के इस गाउं में विद्वा पेंशन, व्द्धा पेंशन वा विकलांग पेंशन योजना के अंतरगर सभी तरीके के लाबों से पात्रों को लाभानवित किया जा रहा है बात अगर शिक्षा की करते हैं तो गाउं में लगबग देर सो बच्चे प्राइमरी वा जूनियर पाटशालों में शिक्षा ग्रहन करते नजर आए वहीं प्रधान प्रतिनी दी ने बताया कि उनके दौरा गाउं में लगबग 27 हैंटपं भी लगवाए गए गए हैं जबकि पांच रीबोर भी गाउं में कराए गए हैं वहीं बात बिजली की करें तो 65 बिजली के पोल वा 12 बिजली के ट्रांसफार्मर सोय यह गाउं जगमगाता सा दिखाई देता है ABPS News Team के माध्यम से प्रधान प्रतीनी जी ने राजसरकार वाकेंद्र सरकार से मांग की है कि जल से जल रूम के डाउं में पंचायद धर, अस्पताल, बैंक, स्कूल की बॉंडरी, सौरूर्जा की प्लेटें वा 62 आवासों का वित्रा गाउं में किया जाए जिससे प्रधान जी नहीं करवाया है कार्य करम सही है पत्व हम हुदे की सात्व हुद्द को एक संगौता के साथ सारे गामों का धियान दे रहे हैं। कर आगे मैं कि आने कामे हैं जूबी गाउन की समस्या हैं , जू भी गाउन का भीकास के हिसाभी प्रिध्धन जी हर वक्ट प्रियास में लगई है। कावी अच्छे काम करा रहे हैं और कार्य करा भी रहे हैं कावी खड़न जे नाली और सड़गे जिदने निर्माड गराय गया है वो भी सबी संतुष जनेग है देखे मैं गिराम पिर्धान पती मीरपुर महंचक मुखतार हमक यहां से इस गिराम बंजा से मेरी वाइफ गिरा पर हमारा जो कारिय चल रहा है उसको हम अच्छी तरह से देख बाल से चलाते हैं और हमारे जो गाओं का विकास है वो हम उसको अपनी तोर से बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं लेकिन यहां पर जो समझ से आ है हमारे यहां पर कई चीज ऐसी नहीं है जो जिनकी हमें जरु यहां पर एक पंचाद भबन नहीं हैं पंचाद भबन कराया जाए और बहुत सारे जो हमारे यूबा लड़के हैं, जो हमारे भाई हैं, जो किर्किट खेलते हैं, मैच खेलते हैं, वो हमारे भाई हमसे डिमांड कर रहे हैं, कि एक यहाँ पर खेल का मैदान होना चाहिए, तो मैं मुख्यमंत्री जी सा अनुरोद तरूँगा, गुजारिश करूँगा, कि हमारी किराम पंचात को ज्यादा सा ज्यादा पैसा भेजें और इन चीजों को महया कराएं मैं मुख्य मंत्री जी का आभारी रहूँगा और हमारे गाउं की निती है कि हमारा गाउं हिंदु मुस्लिम सब एकता में होकर रहता है जो मैंने कारिये गिनाए हैं मैं आप से अनुरोत करूँगा गुजारिश करूँगा कि मेरी गिराम बंचात को ज्यादा ज्यादा पैसा भेजें ताके मैं अपने इस पूरे मीर पुर्महंचक को सफल बना सकूँ